Hello दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो सुबह के साढ़े सात बज चुके हैं और आज हमारे यहाँ हो रही है बारिश। इधर हमारी चाय बन चुकी है और कोहरा तो आज हल्का सा है, लेकिन बारिश हो रही है। कल शाम से ही बारिश हो रही है और हल्की हल्की बारिश हो रही है। और सुबह के सारे काम हो गए हैं, थोड़े बहुत कर लिए, थोड़े बहुत अभी बाकी हैं। दिखाते हैं आप सभी को। पूरी छत गीली पड़ी है। ये बारिश हुई है, शाम से ही बारिश हो रही है और अभी भी बूंदें पड़ रही हैं हल्की हल्की सी। तो पूरी छत जो है ना कि गीली है और नीचे की ज़मीन भी गीली है। और इधर से आ रहा है बंदर। साधना बंदर हुआ है, बंदर उगो देखो कहाँ पर है। वो बैठा है बंदर। हल्का सा कोहरा है, इतना तेज कोहरा नहीं है।
और इन दिनों में ठंड की वजह से कुछ काम करने का बिल्कुल मन नहीं होता है। तो इधर हमारी चाय बन गई थी, उसके बाद में चढ़ा दिया है दूध उबलने के लिए। तो दूध गर्म हो गया था, तुरंत से ही मैंने खाना चढ़ा दिया था और हल्का ही खाना बनाया था, कुछ ज़्यादा नहीं बनाया था, तो जल्दी से खाना भी बन गया था। और सभी लोग खाना खा चुके हैं, सभी लोग अपने अपने काम पर लग गए हैं और हम भी अपने काम पर लग गए हैं। तो यहाँ के सबसे पहले बिस्तर हटा कर रख देते हैं, क्योंकि आरोही के पापा भी दुकान पर चले गए हैं, तो बिस्तर पड़े रहते हैं फिर अच्छा नहीं लगता है, तो बिस्तर हटा कर रख देंगे और अच्छे से चादर संभाल देंगे। और यहाँ पर एक चादर मैंने गर्म वाली भी बिछाई है, क्योंकि ठंडी बहुत ज़्यादा हो रही है, ठंडी बिल्कुल छूट ही नहीं रही है। कंबल ओढ़ते हैं और एक रजाई भी ओढ़ते हैं, फिर भी बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है। तो एक मैंने गर्म वाली चादर भी बीच में ही बिछा दी है, तो जो है ना कि थोड़ी सी गर्माहट रहती है। और यहाँ पर अच्छे से बिस्तर हटा कर रख दिए हैं। और आज है पंद्रह जनवरी, दिन है सोमवार का। और वैसे तो हमारे कई दोस्तों ने पंद्रह जनवरी को मकर संक्रांति का त्यौहार मनाया है, लेकिन हमारे यहाँ सभी लोगों ने चौदह को ही मनाया था, रविवार को। तो आज तो हमारे यहाँ कोई भी मकर संक्रांति का त्यौहार नहीं मना रहा है, कल ही सभी लोगों ने मकर संक्रांति का त्यौहार मना लिया है। और यहाँ पर अच्छे से चादर को संभाल दिया है और झाड़ू लगा देंगे बाद में, और फिर चलेंगे कपड़े फैलाने के लिए, क्योंकि कपड़े हमारे बहुत सारे पड़े हैं गीले वाले और जो है ना कि सूख नहीं रहे हैं, बहुत सारे कपड़े इकट्ठा हो गए हैं। थोड़े कपड़े हम रात में यहीं पर छोड़ कर गए थे, क्योंकि भी अंदर भी डालने की बिल्कुल जगह नहीं है, तो मैंने कहा थोड़े कपड़े यहीं पर पड़े रहने देते हैं। तो साड़ी हम यहीं पर छोड़ गए थे और कुछ और भी कपड़े छोड़ गए थे जो मोटे कपड़े होते हैं, जिनमें पानी निकल रहा था, वो कपड़े हम यहीं पर छोड़ कर गए थे। और स्वेटर अभी हम लेकर आए थे घर से, तो वो नीचे गिर गया है, इसको हम दोबारा से धुलेंगे। और जो भी कपड़े थोड़े बहुत सूखे हैं वो यहीं पर फैला देंगे, तो थोड़ी बहुत जो भी आँच लगेगी तो सूख जाएंगे। वैसे धूप तो नहीं निकल रही है, ना ही निकलने वाली है, क्योंकि अब की बार तो हमारे यहाँ कई दिन हो गए हैं तब से धूप नहीं निकल रही है। कपड़े सभी काम हमारे जो है ना कि जहाँ के तहाँ ही फैले पड़े हैं, कुछ भी काम नहीं हो पा रहे हैं ठंडी की वजह से। थोड़ी सी हल्की सी धूप निकल आए या फिर मौसम ही थोड़ा सा सही हो जाए तो सारे काम हो जाएं। और जो भी कपड़े हैं वो फैला देते हैं और कुछ कपड़े अभी धुलने भी बाकी हैं। और आज भी जो है ना कि सुबह सुबह ठंडी की वजह से नहाए नहीं हैं, थोड़ी सी हमारी तबीयत नहीं ठीक है। तो आप सभी को मैंने बताया था कि चोट लग गई है, तो उसकी वजह से हमारे जो है ना कि पैर में दर्द है। और यहाँ पर जो है ना कि हमारे ताऊ का काम चल रहा है बड़ी अम्मा के यहाँ। और आज जो है ना कि नाली का भी कुछ सामान आएगा, वो भी आप सभी को दिखाएंगे, क्योंकि हमारी कई दीदियाँ कमेंट करती हैं कि जो आपके रूम के सामने जो नाली है उसको बंद करवा लो। तो उसी की तैयारी में सभी लोग लगे हुए हैं, क्योंकि अकेले से ये काम नहीं होने वाला है। तो सभी लोग जब तैयार हुए हैं नाली को बंद करने के लिए तो तभी अब बंद की जाएगी। तो आज आरोही के पापा बोल कर गए थे कि आज जो है ना कि नाली का सामान लेकर आएंगे, बाहर तक पाइप डाली जाएगी, तो वही पाइप लेने के लिए गए होंगे। तो अभी हमें पता नहीं था पक्का कि हाँ गए हैं या नहीं, लेकिन शाम तक लेकर आए थे पाइप। और इधर खाना बन गया था, उसके बाद में सभी चीज़ें ऐसे ही छोड़ दी थी, तो मैंने कहा चलो यहाँ की साफ़ सफाई कर देते हैं। ठंडी की वजह से ये सारे काम जहाँ के तहाँ ही हमारे छूट जाते हैं और तुरंत से सभी लोग खाना खाकर आग तापने लगते हैं और धीरे धीरे फिर काम होते रहते हैं। तो ठंडी में कुछ इसी तरीके से हर जगह पर काम हो रहे हैं। जब ठंडी लगती है तो काम छूट जाते हैं। पहले जो है ना कि कहते हैं कि हाथ पैर ठंडे पड़ गए हैं, इनको सेंकते हैं। और हमारी उंगलियां भी इन दिनों में दर्द कर रही हैं। आप सभी को कल के ब्लॉग में बताया था कि उंगलियां हमारी जो है ना कि सूज गई हैं, तो इसकी वजह से हम पैर भी ज़्यादा नहीं भिगोते हैं और ना ही खुले रखते हैं, क्योंकि खुले में और भी सूजन बढ़ेगी। तो मोज़ा पहन कर रखते हैं और चप्पल भी या फिर जूती पहन कर रखते हैं। तो इतने टाइम भी हम जूती पहने हैं, इन दिनों में बहुत ही कम हम जो है ना कि पैर खुले रखते हैं। और यहाँ पर chulhe ki putai तो कर दी है और अभी हमें यहाँ पर लगाना है पोंछा, क्योंकि कई दिन हो गए हैं पोंछा नहीं लगाया है। और आजकल कर रहे हैं कि आजकल में धूप निकल आए तब हम अच्छे से छत को धुलें, लेकिन आज धुलेंगे नहीं, बस पोंछा लगा देंगे। जहाँ पर हम लोग खाना ये बनाते हैं वहाँ पर बहुत ज़्यादा छत हमारी गंदी हो गई है, सब्जी भी फैल जाती है, चावल फैल जाते हैं, आटा भी फैल जाता है और नीचे छत में चपक जाता है, तो फिर गंदी दिखने लगती है, अच्छी नहीं लगती है। तो आज मैंने कहा हल्का सा पोंछा ही लगा देते हैं, तो जल्दी से सूख भी जाएगी और कोई दिक्कत भी नहीं होगी, पैर वैर भी हमारे भीगेंगे नहीं, तो पोंछा लगा देते हैं। अगर हम झाड़ू से यहाँ की छत धुलते तो हमारे पैर भी भीग जाते। और नहा चुके हैं, नहाने के बाद ही ये सारे काम हम कर रहे हैं, क्योंकि थोड़ा सा हल्का सा पानी मैंने गर्म कर लिया था और नहा लिया है। वैसे तो हम गर्म पानी से नहीं नहाते हैं, क्योंकि शरीर में जो है ना कि खुजली होने लगती है, तो उसकी वजह से हम ठंडे पानी से ही नहाते हैं, चाहे सुबह नहाएं या फिर दोपहरी में नहाएं। और यहाँ पर बस पोंछा लगाते हैं, लगा देते हैं, ज़्यादा में नहीं लगाएंगे, हल थोड़ा थोड़ा सा ही जो है ना कि थोड़ी सी जगह में लगा देंगे। और फिर चलेंगे जो हमारे नीचे के काम बाकी हैं थोड़े बहुत वो करेंगे। और तब तक समय भी हो गया था शाम का खाना बनाने का, क्योंकि इन दिनों में दिन भी छोटा लगता है जब धूप नहीं निकलती है, और जब धूप निकल आती है तो थोड़ा सा बड़ा दिन लगता है। और तब तक हमारी आज गैस आ गई थी, पापा जो है ना कि भरवा कर ले आए हैं। और ये अभी हमें नहीं पता है कि छूट पर मिली है या फिर पूरे पैसे पड़े हैं, तो ये तो जब हमें पता चलेगी तब हम आप सभी को बताएंगे। लेकिन गैस भर कर आ गई है और बहुत दिनों के बाद हमारे यहाँ आज गैस भर कर आई है, तो बहुत ज़्यादा खुशी भी हो रही थी, क्योंकि अब जो है ना कि थोड़े बहुत काम हमारे गैस पर हो जाएंगे, तो इतनी ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। लेकिन चूल्हा तो ज़रूर ही हमारे यहाँ जलेगा, क्योंकि खाली खाली गैस से भी काम नहीं चलने वाला है। चूल्हा तो ज़रूर जलेगा, कंडा लकड़ी हमारे यहाँ बहुत सारे हैं, लेकिन कम जलेगा। अब थोड़ा थोड़ा खाना जो है ना कि थोड़ा बहुत खाना हम गैस पर बना लिया करेंगे और थोड़ा खाना हम चूल्हे पर बना लिया करेंगे। जल्दी वाली जो भी चीज़ें हैं वो गैस पर हो जाएंगी। और यहाँ पर सेट कर दिया है गैस सिलेंडर हमने और हमारी ननद जी ने। और हमारी ननद जी लग गई थी रसोई की साफ़ सफाई करने में, क्योंकि यहाँ पर कम आना आना जाना होता है, तो थोड़ी सी धूल मिट्टी जम गई थी, तो वही हमारी ननद जी साफ़ कर रही हैं, डिब्बे पटिया सभी चीज़ें साफ़ कर रही थी। और लगा दिया है गैस सिलेंडर, चूल्हे को लगा दिया है गैस सिलेंडर से, और जला कर देखते हैं, सेट कर देते हैं। और फिर चाय हमारी ननद जी बोल रही थी कि चाय बना देते हैं, सभी लोग पी लेते हैं, तो तो मैंने कहा चलो है ठीक है चाय बना दो। और आरोही इधर आप सभी देख रहे थे कि आरोही बहुत ज़्यादा इन दिनों में शैतानियाँ कर रही हैं। और कल के ब्लॉग में तो आप सभी ने देखा था कि कितनी ज़्यादा आरोही इन दिनों में हम लोगों को परेशान कर रही हैं। तो छुट्टी जब बच्चों की पड़ जाती है तो बच्चे घर पर रुकते हैं तो बहुत ज़्यादा परेशान करते रहते हैं। और आज मैंने आरोही के कपड़े भी आज चेंज किए थे, तो आरोही जो है ना कि जो अंदर साइड में जो पहने थी टी शर्ट वो निकाल नहीं थी कि मम्मा ये नहीं दिख रही है, तो स्वेटर निकाल दिया था, बिल्कुल बटन जो है ना कि खोल दी थी कि मम्मा निकाल देते हैं स्वेटर को। लेकिन इतनी ज़्यादा ठंडी पड़ रही है, बच्चों को बिल्कुल ठंडी पता ही नहीं चलती है कि कैसी ठंडी होती है। और अपने लोगों को तो इतनी ज़्यादा ठंडी लगती है कि और भी कपड़े मिल जाएं थोड़े बहुत वो भी पहन लें, लेकिन ठंडी के जैसे तैसे छूटे। और इधर साग को मैंने कट कर लिया है, आज हम साग बनाएंगे, सोया का साग और आलू। और एक हमारी दीदी ने कमेंट किया था कि मकर संक्रांति के दो दिन पहले और दो दिन बाद बाद तक जो है ना कि सोया का साग नहीं बनाया जाता है, कोई भी साग नहीं बनाया जाता है। तो ऐसा हमारे यहाँ कुछ भी नहीं है, क्योंकि मेरे यहाँ तो पहले भी बनाया है मैंने, मकर संक्रांति के पहले भी बनाया है और मकर संक्रांति के बाद भी बनाया है। तो ऐसा हमारे यहाँ कुछ भी नहीं है, तो हमारे यहाँ बना लिया जाता है, तो मैंने भी बनाया है।
और इधर मैंने दोबारा से चाय बनाई है, आरोही के पापा आ गए थे दुकान से, तो मैंने चाय बना दी है और उनको भी दे दी है और ख़ुद भी लेकर आए हैं, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा चाय पसंद है। और एक हमारी निधि दीदी दीदी जी ने कमेंट भी किया था कि शबनम जी आपको भी हमारी तरह चाय बहुत ज़्यादा पसंद है। तो जी दीदी, हमें चाय बहुत ज़्यादा पसंद है, जितनी बार भी हमें चाय मिल जाए उतनी बार हम पी लेंगे। और आरोही के पापा यहाँ पर लाइट संभाल रहे थे, क्योंकि लाइट फिर से गड़बड़ी कर रही है, जो हमारी यहाँ छत पर की लाइट है, बहुत जल्दी से उस उससे जो है ना कि तार निकल जाता है, तो यही फिर संभालते हैं, हम लोगों को संभालना भी इतनी जल्दी से नहीं आता है, तो इन्हीं ने संभाली है यहाँ की लाइट और अब संभल गई है, तो यहाँ पर उजाला एकदम से लग रहा है। और हमारी ननद जी आटा मार रही हैं, थोड़ा से चावल भी बनाए हैं और थोड़ी सी रोटियां भी सेकेंगे। आज बाजरे की रोटियां नहीं सेकेंगे क्योंकि सुबह के टाइम बाजरे की रोटियां सेकी हैं, तो इतने टाइम नहीं सेकेंगे। दो रोटियां बाजरे की रखी भी हैं, तो सिर्फ गेहूं की रोटियां और थोड़े से गैस पर चावल बना लिए हैं। और यहाँ पर अब लगा देते हैं सोया में छौंका। और यहाँ पर आज हादसा होते होते बिल्कुल बचा, तो ये जो मैंने मिर्च भूनी है ये चटक गई थी, तो एक ही मिर्च जैसे ही चटक पाई, आरोही के पापा यहाँ से उठकर झट से चले गए थे। और भुन तो गई थी, लेकिन इतना ध्यान हमें नहीं रहा कि थोड़े से इनको कट कर लेते हैं उसके बाद में भूनते हैं। तो मैंने कहा ऐसे ही भून लेते हैं और इनको अलग निकाल कर रख देंगे। और वैसे अगर कट करके डालो तो आरोही फिर ये सब्ज़ी नहीं खा पाती हैं, आरोही को बहुत ज़्यादा मिर्च लगती है, तो मैंने कहा समूचे ही मिर्च भून लेते हैं। और इधर आप सभी को बताया था, तो वही आरोही के पापा पाइप भी लेकर आए थे। ये तो कब के हो कुछ आध घंटे हो गए थे तब के आ चुके थे, लेकिन ये पाइप जो है ना कि सवारी से आ रहे थे ट्रैक्टर से, तो ट्रैक्टर से ये पाइप आए हैं, तो ये बाद में आए थे। तो ये यहाँ पर देखे जा रहे हैं कि सेट हो रहे हैं या नहीं, मतलब बराबर हैं या नहीं, वहाँ तक पहुँच जाएंगे पाइप या नहीं। तो ये तीन पाइप हैं और बहुत ज़्यादा हल्के हैं, लेकिन हैं मोटे, इनमें पानी आसानी से निकल जाएगा चाहे कितना भी पानी हो। और उसके बाद में हम सेंकने लगे हैं रोटियां। और जो है ना कि नाली का काम बहुत जल्दी से ही अब हो जाएगा। ये हमारे रूम के आगे जो नाली खुली है यहाँ से पाइप पड़ेगा और यहाँ पर हौदिया भी बनाई जाएगी, जिसमें जो है ना कि जो भी कचरा होगा वो इकट्ठा हो जाएगा और जो है ना कि महीने में दो महीने में निकाल दिया जाएगा। और यहाँ से लेकर वहाँ तक बिल्कुल बाहर तक पाइप डाले जाएंगे और फिर यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होगी, ना ही पानी रुकेगा और ना ही कोई गंदगी होगी। तो अच्छे से फिर साफ़ सफाई भी रहेगी यहाँ पर। और इधर हम और हमारी ननद जी बस रोटियाँ सेकने के लिए बैठ गए हैं। तो थोड़ी मो, मोटी वाली रोटियाँ बनाएंगे और थोड़ी सी रोटियाँ हम पतली वाली भी बनाएंगे, दोनों तरीके की रोटियाँ बनाएंगे। और सोया के साग के साथ में वैसे भी जो मोटी रोटी होती है वो वाली रोटी कुछ ज़्यादा ही अच्छी लगती है, लेकिन पापा की वजह से थोड़ी सी रोटियां पतली वाली भी सेंकनी पड़ती हैं, तो उनके लिए पतली वाली रोटियां सेकेंगे और हम लोग मोटी वाली रोटियां खाएंगे।
और ठंडी बहुत ज़्यादा शाम को भी बढ़ जाती है और सुबह भी बहुत ज़्यादा ठंडी होती है। तो ठंडी में जो है ना कि चूल्हे के पास के जो काम है करने में तो बहुत ही अच्छा लगता है, आराम से बैठकर करते रहो। लेकिन जो और काम है, बाहर के काम है, वो करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है। और फिर काम में लग जाओ फिर नहीं ठंडी लगती है, लेकिन शुरू करो काम तब तो बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है। और पहले मैंने मोटी रोटियां सेकी हैं दो चार, और उसके बाद में अब पतली वाली रोटियां सेक लेते हैं क्योंकि पापा आ गए थे खाना खाने के लिए। तो एक तरफ रोटियां सिकती जाती हैं तो वो नरम नरम और गरम गरम रोटियां खा लेते हैं, वैसे तो उनके दांत से कटती नहीं है। तो तुरंत से ही पापा को जो है ना कि बुलावा दे देते हैं कि खाना खाने के लिए आ जाओ। और फिर जो है ना कि अगर थोड़ी सी भी ठंडी हो जाती हैं रोटियां फिर दोबारा से गर्म करनी पड़ती हैं, तब पापा खा पाते हैं रोटियां। और चावल बनाए थे तो गैस थोड़ी सी हमारी गंदी हो गई है, जो चूल्हा है एकदम से जो उसका चावल का माड़ होता है वही निकल गया है। तो चूल्हे को अच्छे से साफ़ कर देते हैं, उसके बाद में फिर हम बर्तन धुलेंगे। तो पहले मैंने कहा पटिया को ही अच्छे से साफ़ कर देते हैं, यहाँ पर हम बर्तन रखेंगे आके तो फिर पटिया साफ़ नहीं हो पाती है। और इधर अब बर्तन धुल लेते हैं, सभी लोगों ने खाना भी खा लिया है, बस अब जल्दी से बर्तन धुल कर रख देते हैं। और अगर इतने टाइम ये बर्तन नहीं धुलेंगे फिर सुबह के लिए बहुत सारे बर्तन हो जाते हैं और सुबह भी बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो chulhe ki putai तो कर दी है इतने ही टाइम, और सुबह के लिए ना तो chulhe ki putai छोड़ेंगे और ना ही बर्तन छोड़ेंगे। और सुबह ठंडी कुछ ज़्यादा ही होती है तो हाथ भी बहुत ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं और इतने टाइम काम में लगे रहो तो बस जल्दी जल्दी से यही सोचते हैं कि जल्दी से सारे काम ख़त्म कर लें। और इधर हमारी राख भी ख़त्म हो गई है तो हमारी देवरानी जी गई हैं राख लाने के लिए छत पर से, क्योंकि यहाँ नीचे नहीं रखी है, छत पर ही सारी चीज़ें ज़्यादा रखी रहती हैं, राख भी वहीं पर रखी रहती है। और बर्तन पहले हल्के हल्के वाले जो हैं वो मांज कर रख देंगे, उसके बाद में कढ़ाई मांजेंगे। आज कढ़ाई और तवा ही दो चीज़ें ही जली हैं और बाकी के हल्के ही बर्तन सारे हैं, तो बस जल्दी जल्दी से बर्तन मांज कर रख देते हैं। और आप सभी दोस्तों को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बहुत प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, हमें बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह आप सब हमारे चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखना। जो भी दोस्त हमारे चैनल पर न्यू आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करें। आज के लिए दोस्तों बस यहीं तक। आज का ब्लॉग हमारा कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। कल फिर मिलेंगे एक न्यू ब्लॉग के साथ में, तब तक के लिए आप सभी दोस्तों को नमस्ते।